फ्रेंज्स किया आपने भी कभी चीनी में शेंपू मिला कर देखा है। अगर नहीं मिलाया है तो आज आप चीनी में शेंपू मिलाकर ज़रूर देखिएगा। क्योंकि आज आपके बालों के लिए बहुती बाइरल हैक आज आपके शाहराद शेयर करूँगी। जिसे इस्तमाल करते ही आपके बालों की जो ग्रोथ है वो चारगुना तेजी से बढ़ने लगेगी बालों को भरपूर पोशन मिलेगा और बालों का जहना तो बिल्कुल रुखी जाएगा या आपके बालों को सिल्की साइनिंग और स्मूथ बनाएगा आपके बालों बहुत बढ़िया शाइन आने लगेगी यह बहुती खास और अजमाई हुई रेमेडी है जिसको इस्तमाल करके आप अपने बालों को काला लंबा घना और जड़ से मजबूत बना सकते हैं इसके साथ साथ आपके बाद सिल्की साइनिंग और स्मूथ हो जाएंगे फ्रेंड्स मेरे से बहुत सारे लोग पूछते हैं बहुत लोगों के कमेंट आते हैं बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि मैं बालों के लिए सबसे अच्छा शैंपू कौन सा है तो फ्रेंड्स आपको सबसे अच्छा शैंपू जो है आपको खुदी तयार करना होगा आप घर बैटे ही आप अपने शेंपू को बहुती इजी तरीकी से रेडी कर सकते हैं। अपने शेंपू में आज आपको सिर्फ दो खास चीजे मिलानी हैं। और आपका घर बैटे ही वर्ड का वेस्ट शेंपू बनकर त्यार हो जाएगा। आप कोई भी शेंपू यूज करते हों। उसी में सिर्फ आप इसमें दो चीजे एड करके उसे जरूर लगाएं। उससे आपका रेगुलर शेंपू जो है वो और भी ज्यादा पाबर्फुल बन जाएगा। तो वो कौन सी चीजे हैं जो आपको अपने शेंपू में मिलानी हैं। जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और वीडियो को लाइक और जाद से जादा शेयर भी जरूर करिएगा। तो सबसे पहले चीज आपको यहां पर फ्रेंट्स लेनी हैं वो है चीनी यानि की शुगर। चीनी आसानी से सभी घरों में आसानी से मिल जाती है। चीनी हमारे सेंपू के लिए बहुत ही खास मानी जाती है। यकीन ना हो तो आप खुदी गूगल पर जाकर सर्च कर सकते हैं। चीनी डेट सेल्स को गंदगी को भार निकाल देती है। यह बालों को ऑईली होने से बचाती है। यह हमारे बालों की ग्रोथ को भी प्रोमोट करती है। चीनी हमारे बालों को silky, signing and smooth बना देती है, चीनी हमारे बालों को straight करने में भी बहुत ही जादा help करती है, आपको यहाँ पर एक चम्मा चीनी लेनी है, अब आपको दूसरी चीज जिसमें एड करनी है वो है नारेल का तेल, यानि की coconut oil, नारेल का तेल हमारे बालों के लिए बहुत ही खास होता है, और बहुत ही बढ़िया होता है, यह हमारे बालों को जर से काला और मजबूत बनाता है, साथ ही बालों को लंबा भी बनाता है, इसके बहुत सारे फायदे होते हैं, इससे हमारे बालों की जो ग्रोथ है वो भी अच्छी होने लगती है बालों को सची पोशन मिनने लगता है एक ही चमच आपको यहाँ पर लेना है नारियल का तेल जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था फ्रेंड्स कि आपको यहाँ पर सिर्फ अपने शैंपू में दो चीज़ें एड़ करनी है तो फ्रेंड्स आपको यही दो चीज़ें अपने शैंपू में आपको मिलानी है अब आपको इसमें मिलाना है अपना फेवरिट शैंपू आप यहाँ पर कोई भी शैंपू इसमें एड़ कर सकते हैं जो भी आपके बालों को सूट करता हो जो भी आप अपने बालों पर regular लगाते हैं मैं यहाँ पर यह वाला शैंपू एड़ करूँगी एक बूरा पाउच आपको यहाँ पर शैंपू का मिला लेना है फिर जब भी आप अपने बालों को वाश करें तो ये वाला शॉलूसन आप जरू ट्राइ करके देखिए इसी तरीके से आपको दो चीजों को मिलाना है फिर आपको इसमें अपना फेवरेट शेंपू मिला लेना है तो आपके जटपट से रेड़ी बनकर त्यार हो जाती है आपको कोई भी ताम जम जादा करने की ज़रूद नहीं है आपको नहाने से फेले सिर्फ आपको इसी तरीके से अपना शेंपू रेड़ी कर लेना है और अपने बालों पर और जड़ों पर अच्छे से लगा लेना है पैसे भी आपको शैंपू अपने बालों पर डारेक्ट यूज नी करना चाहिए उससे बाल जो हमारे बाल ज़णने लगते हैं, डैमेज होने लगते हैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, आप देख सकते हैं वीडियो में चीनी जो है आप अच्छे से इसको फैटेंगे, तो चीनी जो है आपकी पूरी तरीके से मेल्ट हो जाएगी अब आप इसमें मिला लीजिए थोड़ा सा पानी चीनी इसमें अच्छे से घुल जाएगी चीनी, नारिल का तेल और शेंपू ये तीनों ही चीज़ें बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है ये हमारे बालों की ग्रोध को प्रोमोट करती है इससे बाल हमारे लंबे तो होंगे ही और साथ ही आपके बाल काले, घने और जर से मजबूत भी होंगे जब भी आपको अपने बालों में शेंपू करना हो तो इसी तरीके से आपको सिर्फ दो चीज़े मिला कर तभी अपने बालों पर लगाएं यकीन मानी फ्रेंट्स आपको बहुती अच्छो लाजवा ब्रेजर्ट मिलेगा आपके बाल एक ही बार में चमकदार, सिल्की, साइनिंग और स्मूथ हो जाएंगे आप नॉर्मल शैंपू ते वैसे भी करते ही होंगे लेकिन आप शैंपू में चीनी और नारिल का तेल इसमें मिला लेंगे और फिर आप अपने बालों पर लगाएंगे तो आपके बालों को जन्ना बिल्कुल बंद हो जाएगा हेर ग्रोथ बहुती ज़्यादा प्रोमोट होगी यह बिल्कुल अजमाई ही रेमेडी है हपते में दो से तीन वार जब भी आप अपने वालों को वाश करें तो इसको लोग आकर जरू देखिए आपको इसके बहुत ही अच्छ रेजल्ट मिलेंगे आप इसे घर पर बड़ी आसानी से रेडी कर सकते हैं वो भी बहुत कम समय में तो आप इसको ट्राइ करके जरूर देखिएगा इस रेमेडी के रिकार्डिंग अगर आपका कोई कोशन है तो मुझसे कमेंट करके जरूर पुछिएगा मैं आपका रिप्लाई जरूर करूँगी प्लीज वीडियो को लाइक करियो जादा से जादा शेयर करिएगा फेस्पूक और वर्टसेप पर जरूर शेयर करिएगा ताकि और लोगों का भी भला हो सके अब में मिलूँगी आपस अपने नेक्स वीडियो में एक ऐसी ही नेचरल घरेलू रेमेडी के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर हेवे नाइस डे रादे रादे दोस्तों